राखी जी आपने defamation suit फाइल किया है क्या है एक जैकली यह हमारे एड़ोकेट जी है मेरे हम लोग सीवियल क्रिमिनल दोनों के आज फाइल कर रहे हैं अधनान जी मेरे वाखील है आप वो बताएंगे आपको हमने अभी defamation suit initiate कर दिया है इसकी जो भी requiremently court related सारी हो चुकी है राखी जी अभी अपना अपना affirmation भी करके आ गई हैं और हम केस कर रहे हैं हम लोगों के मीडिया में बात नहीं कर गए हम केस कर गए हैं जी हां बिल्कुल मैं केस कर रही हूं मैंने तनुश्री दत्ता पर 54 का केस किया है क्योंकि मैं बहुत प्रे करती हूं मैं परमेश्वर पिता में विश्वास करती हूं और गाड ने मुझे सपन दिखाया है कि बेटी की सजा माबाप को ना मिले उनके माबाप innocent है और मैंने पहले 50 करोड का करने वाली थी बट तनुश्री दत्ता और बत्तमीज अगर होगी तो और अगर मुझे और गालियां देगी तो क्योंकि उसने मुझे बहुत abuse किया है उन्होंने कहा है कि मेरे brain की surgery होनी चाहिए मेरे brain की plastic surgery होनी चाहिए मैं गिरी हुई हूँ मैं lower class हूँ बहुत जादा से जादा घटिया बोला मेरी मा की कोख को गलत कहा तनुश्री दत्ता ने आप सबके पास message पहुँचे हुए है और phone करके उनके लोगों से धंकिया भी दिलाई है और मैंने आज उसकी जो आकाद है वो उसे दिखाई है कोड में आकर पहली बार मैंने उस पे चवन्नी का case किया है उनकी उतनी ही आउकाद है और यह सारे पेपर्स आ आप देख सकते हैं criminal और यह सिविल है और यह क्रमीनल तयार आप देखे ंदेu इन हों तनो कि कहा और आप टनुशिर के डिकेड़ हायrend n शूद्टा ने कह में तुसों टनुशिय तनुशेचर जी हुआन का इत्स बाक राखी सावन से कके आप आप के खिर हमें इतर के देखें, वो तो गिदर भपकियां देरी थी, 10 करोड का केस किया है, राकी पर अभी तक कोई केस कहीं गया नहीं है, एड़ोकेट के पास, या किसी ने कोई मुझे केस किया नहीं, अगर वो केस करेंगे, तो मैं पूरा जज के पास जाओंगी, मैं कोट में जाओंगी, और मैं हैं, और मैं हर कोट, मुझे हिंदुस्तान के ला, कोट, पुलिस सबसे बहुत उम्मीद है, मैं विश्वास रखती हूँ कि मुझे पुरा न्याई मिलेगा, क्योंकि हर कोई मीडिया में जाता है, मैं मीडिया में नहीं आई हूँ, मैं गिदर भपकिया नहीं दी है, मैंने पुरा नहीं मिले, और सब कहते हैं, कि एक महिला कैसे रेप कर सकती है, तो जजच चाप डिसाइड करेंगे, और वो ही डिसाइड करेंगे, कैसे मैं सारे प्रूफ दोंगी उन्हें, और उन्होंने मुझे बहुत ही बहुत ही ऐलिगेशन लगाया है, मुझे और काफी मुझ मुझे मेरे इमेज को बदनाम करने की कोशिश की है, अब आपको कही लेडिस का कोई सपोर्ट या कोई सपोर्ट मिला है, मैं देखे इस सरफ तो अभी फिलाल मैं अकले लड़ रही हूँ, पुरी फिलम इंडिस्टिक की तरफ से, पुरा आदा से जादा हिंदुस्तार और मीडिय तनुश्री दत्ता को सपोर्ट कर रही है, इसलिए हैश मीटू को बढ़ाना चारी है, इसलिए क्योंकि हैश मीटू बिना वजय का एक गंदगी है, अमेरिका से आई हुई, एक गंदगी है जो हमारी बॉलिवूड को और हिंदुस्तान को खराप करना चाहती है, और आप देखे रहे हैं, अनु मलिक जी पर कितना गलत केश दाला गया, आलोकना जी पर और बहुत सारे और आटिस्टों पर बहुत गलत केश दाला गया, जिसका कोई हाथ और पैर नहीं है, कोई प्रूफ है नहीं, और बहुत केश डाले गए, और मुझे ये कहना है कि वो इस कि पब्लिसिटी मिल रही है, जियारीपी, टियारीपी है, हाई हो रही है, इसलिए इसको बढ़ाये जा रहा है, आउरतों के लिए कानून बने हैं, उनके मर्यादा के लिए कानून बने हैं, लेकिन आउरतों को उस कानून का गलत उपयोग नहीं करना चाहिए, मैं विश्वा